अक्सर घरों में पाई जाने वाली छिपकली को आपने जरूर देखा होगा, जो कि साइज में भले ही छोटी होती है लेकिन किसी की भी मौत का कारण बन सकती है। अब आप मान लो कि उससे कई गुना बड़ी छिपकली हो तो वो आपके लिए कितनी घातक होगी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ऐसी ही एक बड़ी छिपकली की जो करीब 3 मीटर लंबी होती है, जो इंसानों को भी अपना चारा बना लेती है। जी हाँ, उसका नाम है komodo dragon. तो आइए जानते हैं इस खतरनाक छिपकली के बारे में। हाय दोस्तों, मैं हूं शिवराम सिंह और आप देख रहे हैं Research TV India. दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। komodo dragon दुनिया की सबसे बड़ी छिपकली है जो बेहद ही आक्रामक होती है, जो अपने से कई गुना बड़े शिकार को भी आसानी से मार डालती है। ये सिर्फ Indonesia के आइलैंड्स में पाई जाती है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से पहले इस छिपकली के बारे में कोई नहीं जानता था। ये मॉनिटर lizard की एक प्रजाति है जो किसी आइलैंड पर लाखों सालों से हुए विकास के कारण आकार में इतनी बड़ी होती है, लेकिन आजकल इसका शिकार बहुत ज्यादा बढ़ गया है, जिसकी वजह से ये प्रजाति विलुप्त होने के कगार पर है। Komodo dragon बहुत विशाल और रेंगने वाला जीव है जो आकार में 3 मीटर यानी करीब 10 फुट लंबी होती है। इसका वजन 180 किलोग्राम तक होता है। ये बेहद ही ताकतवर होती है। इसकी मजबूत टांगें और पूंछ इन्हें शक्तिशाली बनाती है। इनके लंबे, नुकीले और मुड़े हुए पंजे होते हैं जो कि अक्सर गड्ढा खोदने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इनके शरीर की तुलना में इनका मुंह काफी छोटा होता है, जिसमें शक्तिशाली जबड़े होते हैं जो कि जहर से भरे रहते हैं। वैसे तो komodo dragon की नजर बहुत तेज होती है, लेकिन अपने आसपास के अधिकांश क्षेत्र में शिकार का पता ये अपनी लंबी, गहरी और बीच से कटी हुई जीभ से करता है। अपनी जीभ को हिलाने मात्र से इसे 8 किलोमीटर दूर मौजूद शिकार या शिकारी की गंध महसूस हो जाती है। वैसे तो komodo dragon Indonesia के कई आइलैंड्स में पाए जाते थे, लेकिन अब सिर्फ ये 5 आइलैंड में ही पाए जाते हैं। Komodo, रिंजा, गिलीमोंटेग, पाडर और फ्लोरेस के पश्चिमी किनारे ही इसके आखिरी घर बचे हैं। ये विशाल जानवर खुले जंगलों और सूखी नदी के ऊपर रहते हैं। ऐसा माना जाता है कि komodo dragon इन द्वीपों में विलुप्त हुई बहुत बड़ी मैमिलियन प्रजाति की स्थलीय छिपकली के कारण विकसित हुए हैं, जो 16 फुट लंबी होती थी। इनके प्रजनन का समय सितंबर का महीना होता है। इस दौरान नर komodo dragon अपने पीछे के पैरों पर खड़ा होकर एक दूसरे से मादा komodo dragon के लिए लड़ाई लड़ते हैं। संभोग के बाद मादा komodo 25 से 30 अंडे देती है।
8 महीने बाद अंडों से आधे मीटर यानी 1.5 फुट लंबे बच्चे निकल आते हैं। पैदा होते ही वे पेड़ों पर चढ़ जाते हैं, वरना komodo dragon उन्हें पकड़कर खा जाएंगे। ये बच्चे लगभग 1 साल तक पेड़ों पर ही रहते हैं और वहीं से भोजन खोजते हैं। वे पेड़ से नीचे तभी आते हैं जब इतने बड़े हो जाएं कि कोई शिकार कर सके। komodo dragon की उम्र लगभग 50 साल होती है। komodo dragon दिन भर धीमे धीमे चलते हुए अपना भोजन खोजता रहता है। सामान्यतः वो अकेले ही रहता है और शिकार करता है। उसे तटीय इलाकों के वनों में शिकार करना पसंद है। वो समुद्र के किनारों पर भी भोजन खोजता है और लहरों के साथ बहकर आई मछलियां और अन्य समुद्री जीवों को खाता है। वे अच्छे तैराक होते हैं और एक टापू से दूसरे टापू को तैर कर जाता है। komodo dragon एक प्रकार की गोह है। ये एक मांसाहारी जानवर है जो मरे जानवरों का मांस भी खाता है और खुद भी शिकार करता है। छोटे komodo dragon छिपकली, कीड़े मकोड़े, पक्षी, सांप आदि खाते हैं। जब वे लंबाई में 30 सेंटीमीटर के और उम्र में लगभग 1 साल के हो जाते हैं तो वे मरे जानवरों का मांस खाने लगते हैं। एक बड़ा komodo dragon सुअर, बकरी, हिरण, घोड़ा और भैंसों का शिकार करता है। komodo dragon 15 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से कुछ दूरी तक दौड़ सकता है। इनके दांत बहुत किनारे पर और नुकीले होते हैं, जिसकी वजह से ये अपने शिकार को चबा नहीं सकते, इसलिए उसे फाड़कर उसके छोटे छोटे टुकड़े करके उन्हें निगल जाता है। जब कभी इन्हें शिकार नहीं मिलता तो ये छोटे komodo dragon को ही अपना निवाला बना लेते हैं। komodo dragon की जीभ सांप की जीभ के समान फटी हुई होती है। अपनी लंबी मांसल पूंछ की कौड़े जैसी मार से वो अपने शत्रुओं को घायल कर सकता है। ऐसा माना जाता है कि komodo dragon के थूक में 50 तरह के कीटाणु पाए जाते हैं, जिसकी वजह से शिकार को काटने पर ये तेजी से अपना असर दिखाते हैं। एक रिसर्च में यह बात भी सामने आई है कि इनका हमला कभी फेल इसलिए नहीं होता क्योंकि इनकी गर्दन में जहर की एक ग्रंथि मौजूद होती है। हालांकि komodo dragon इस दुनिया में पिछले कई मिलियन साल से रह रहे हैं, लेकिन इसके बारे में लोगों को फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के समय पता चला जब एक जहाज इस द्वीप में दुर्घटना का शिकार हुआ। कभी कभी इन खूंखार छिपकलियों ने बच्चों, बूढ़ों और बीमार मनुष्यों पर भी हमला किया है। 2009 में एक व्यक्ति पेड़ से गिरकर बेहोश हो गया था, जिसको 2 komodo dragon ने खा लिया। ये शिकार करने से ज्यादा किसी मरे हुए शिकार को खाना पसंद करते हैं, इसलिए यहाँ के लोग अपने जानने वालों की कब्रों के ऊपर भारी पत्थर रख देते हैं, जिससे कि komodo dragon उसकी कब्र ना खोद पाएं।
Komodo dragon एक अत्यंत सफल शिकारी है। उसके लचीले मसूड़ों में 60 से अधिक आरीदार किनारों वाले उस्तरे के समान तेज धार वाले दांत होते हैं। ये दांत उसके जीवन काल में 5 बार नए सिरे से उगते हैं, इसलिए दांत टूटने से komodo dragon को अधिक परेशानी नहीं होती। Komodo dragon के दांत शार्क मछली के दांतों के समान होते हैं। कहते हैं कि komodo dragon के द्वारा जरा सा काटे जाने पर भी मौत हो जाती है। चूंकि वो सड़ा गला मांस खाता है, इसलिए सड़े गले मांस में मौजूद अनेक घातक जीवाणु उसके मुंह में होते हैं। काटे जाने पर ये जीवाणु घाव में मिल जाते हैं और इससे काटे गए प्राणी के शरीर में जहर फैल जाता है। Komodo dragon को इससे फायदा ही होता है। यदि शिकार उसकी पकड़ से बच भी गया तो 24 घंटे में अपने घावों में जहर फैलने से वो मर जाएगा और komodo dragon उसके शव को ढूंढकर खा जाएगा। ये खूंखार छिपकली ताकतवर ही नहीं बल्कि अत्यंत बुद्धिशाली भी होती है। वो हिरन, सुअर आदि एक्टिव प्राणियों को भी धोखा देकर पकड़ लेता है। Komodo dragon शिकार करने के लिए जंगली मार्गों के पास लेटा रहता है। मिट्टी के रंग का होने के कारण वो बिल्कुल छिपा रहता है। शिकार के रास्ते पर से गुजरने पर वो उसे लपक कर पकड़ लेता है। Komodo dragon भोजन को बड़ी तेजी से निगलता है। सांप की तरह वो भी अपने जबड़ों को खूब फैला सकता है। एक बार में पूरे सुअर के पूरे सिर को या फिर बकरी के आधे शरीर को निगल सकता है। 50 किलो वजन का komodo dragon 40 किलो के वजन के हिरण को 20 मिनट में चट कर सकता है। Komodo dragon अपने वजन के 80% जितना मांस एक बार में खा सकता है। रात को सोने के लिए और दिन में तेज धूप से बचने के लिए komodo dragon जमीन पर बिल खोदता है। कभी कभी वो अन्य जानवरों के द्वारा खोदे गए बिलों पर भी अपना कब्जा कर लेता है। Komodo dragon 2 करोड़ सालों से इस धरती पर रहता आ रहा है, लेकिन अब लगता है कि इस दुनिया में उसके दिन पूरे हो चुके हैं। आज इन्हें अपने ही घर में खतरा है, क्योंकि लकड़ियों के लिए यहाँ के जंगलों को काटा जा रहा है, जिसकी वजह से komodo dragon की आबादी कम होती जा रही है और इनके रहने का स्थान भी कम होता जा रहा है। आज सिर्फ 5000 komodo dragon ही जीवित बचे हैं। वो दिन दूर नहीं जब डायनासोर की तरह यह जीव भी इस धरती से विलुप्त हो जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार दोस्तों।